Snow Music Studio.
नमस्कार, अभी हम हैं डाल्टनगंज के जीएलए कॉलेज के पास में जो फुटबॉल का स्टेडियम बन रहा था, बहुत दिन से ये अधूरा था, लगभग 10-15 साल से अधूरा था। जब इंदर सिंह नामधारी यहाँ पर विधायक हुआ करते थे उस समय से ये स्टेडियम ऐसे ही पड़ा था। तो हम यहाँ पे पहुँचे और देखे कि यहाँ पे क्या स्थिति है, तो यहाँ पे पता चला कि स्टेडियम जल्द ही शुरू होने वाला है और ये फुटबॉल स्टेडियम है। और देख लीजिए कितना बेहतरीन स्टेडियम बना हुआ है जो बहुत दिन से अधूरा था। ये अब कुछ दिन में ये चालू होने वाला है। इसका रिपेयरिंग का काम जैसे ही कुछ बाकी है, अधूरा जो काम बाकी है वह चालू होने वाला है और चालू हो रहा है। और ये इसका टारगेट दिया गया है कि टू मंथ, दो महीने के अंदर ये चालू होगा। इन लोग को दिखाइए और हम इनसे एक यहाँ पे सिक्योरिटी के तौर पे यहाँ पे रहते हैं, हम इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि कब तक फाइनल हो जाएगा, कब तक बनेगा। हम इनसे बात करते हैं। ये बताइए आप कि कब तक, कितना दिन के अंदर ये बन जाएगा?
देखिए अब तो ये अब कलकत्ता से सामान आ रहा है।
जी।
अब काम स्टार्ट होने के बाद हो अभी हम कुछ कह नहीं सकते हैं कि कितना समय लगेगा मगर एक अंदाज़ा हम लोग रखे हैं कि उतना में हो जाएगा।
जी, तो बताए होंगे ना कितना अंदर दिन के अंदर फाइनल देना है?
नहीं अभी हमको नहीं मालूम है सर।
वो मतलब ये आपको माने ऐसा कुछ होगा कि जैसे कि काम जो चालू होगा तो दो महीने, चार महीने, छः महीने के अंदर ऐसा कुछ है या साल दो साल में?
नहीं साल दो साल का नहीं काम ज़्यादा अभी बचा नहीं है।
महीने का काम है।
माने ज़्यादा नहीं हाँ दो तीन महीना जो भी माने है।
जी जी।
अभी हम तो उतना क्लियर नहीं बता सकते हैं आपको।
जी, इनका कहना है कि दो तीन महीने के अंदर ही फाइनल हो जाएगा, क्योंकि पहले ये जो था बंजर टाइप पे था, यहाँ पे जितना कुछ नहीं, बंजर ही मतलब पूरा प्रसबन वगैरह, पेड़ पौधा, झाड़ी, ऐसे ऐसे चीज़ यहाँ पर थे। लेकिन अभी बहुत ही बेहतरीन साफ़ सुथरा यहाँ पे है। और ये जो बोल रहे हैं कि दो चार छः महीने, महीने के अंदर में ही चालू हो जाएगा और ये बन जाएगा। और जो है कि यहाँ पे जो बन जाएगा, स्टेडियम बन जाएगा, फुटबॉल स्टेडियम, जल्द ही साल नहीं लगना है, ये महीने में ही बन जाएगा। और ये बेहतरीन फुटबॉल स्टेडियम है। ये डाल्टनगंज में ये है, जीएलए कॉलेज के पास में, जो एक बार ये बन जाएगा तो नज़ारा देखने के लिए लगेगा कि कोई डाल्टनगंज ज़िले में भी कोई स्टेडियम है, क्योंकि एक छोटा सा स्टेडियम डाल्टनगंज में है, पुलिस स्टेडियम, लेकिन उससे ये बेहतरीन है, बड़ा ग्राउंड है। और देखिए कि फुटबॉल स्टेडियम के लिए बैठने के लिए यहाँ हज़ारों आदमी का बैठने के लिए सीट है, जो हज़ारों के हज़ार आदमी बैठ के इसमें फुटबॉल का मज़ा ले सकते हैं। इसमें टूर्नामेंट वगैरह बहुत सारा खेल हो सकता है। और ऐसे ऐसे देखिए कितना यहाँ बेहतरीन है, कितना बढ़िया है। उधर देखिए जीएलए कॉलेज का यूनिवर्सिटी बन रहा है, उसी का बगल में ये फुटबॉल स्टेडियम है। और यहाँ पे जो है ये जितना भी है देखिए ये बना हुआ है, कितना बेहतरीन रूप से बना हुआ है। और इसका कुछ ही दिन में ये काम चालू, अब जल्द ही काम चालू होगा। यहाँ पे मिस्त्री लोग और बाहर से, यहाँ से कोलकाता के इंजीनियर आ रहे हैं यहाँ पे, और जितना मटेरियल आ रहा है वहाँ से जो बनेगा और बना के इसको बहुत जल्द ही इसको दे दिया जाएगा, फाइनल दे दिया जाएगा। और बहुत जल्द ही आपका एक सौगात आपको मिलेगा डाल्टनगंज में, जो एक फुटबॉल का यहाँ ग्राउंड है, जो यहाँ पे और भी कुछ आदमी जो हैं यहाँ पे आए हुए हैं, उन लोग बताएंगे कि किस तरह से कितना दिन में शुरू होगा। हम बात करते हैं उनसे।
मेरे साहब हैं, बात कर लीजिए।
हेलो सर।
यहाँ सर, इसके लिए मेरे बॉस हैं, बात
हाँ, हम फ़ोन से सर से बात करते हैं। Hello sir. हाँ सर, हम Ab Tak news के मीडिया प्रभारी बोल रहे हैं। मेरा ओम पाठक नाम हुआ।
अरे अरे यार, एक मिनट।
सर, हम आपसे ये पूछ रहे हैं कि सर ये कितना दिन में मतलब चालू होगा? जी, मतलब मैंने मान लेते हैं, मन मान लीजिए दो ही महीने, मतलब दो महीने के अंदर चालू हो जाएगा, ऐसा कुछ? <laughs> दो दो महीना बोल रहे हैं, एक दो महीना ज़्यादा हो गया। हम इनसे लाइव बात कर रहे हैं फ़ोन पे, ये बोले कि दो महीना ज़्यादा हो गया, एक महीने के अंदर ही चालू हो जाएगा। Thank you sir, यही हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं कि ये कितने दिन के अंदर चालू हो जाएगा। जी जी, अभी हमारे सर से कौन था, आप कौन है सर? एस जी, अभी हमारे कॉन्ट्रैक्टर से बात हुआ कि ये एक महीने के अंदर ही फाइनल हो जाएगा, एक महीने के, लेकिन तब पर भी इसको उद्घाटन लेकर आप दो मंथ, टू मंथ तक मान सकते हैं, दो महीने के अंदर ये पूरा चालू हो जाएगा। दो महीने के अंदर आप इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं, यहाँ पे ग्राउंड का लुत्फ़ उठा सकते हैं, घूमने के लिए भी आके देख सकते हैं। यूनिवर्सिटी में जितने लड़के लोग भी आते हैं यहाँ देख सकते हैं। और इतना बेहतरीन ग्राउंड पलामू जिला में कहीं भी नहीं है। फर्स्ट बार ये बहुत दिन से ऐसे ही पड़ा था और बहुत जल्द ये चालू होगा, बहुत जल्द चालू होगा। दो महीने के बाद इसमें हम लोग फिर से एक बार ग्राउंड रिपोर्टिंग के दौरान यहाँ पर मिलेंगे। और ऐसे एक काम होने के लिए बहुत दिन से ऐसे ही पड़ा था, इससे बेहतरीन काम और एक महीने के अंदर एक टारगेट बोल हमसे बोले कि एक महीने के अंदर हम इसको बना देंगे। दो महीने बहुत होते हैं, तो एक महीने के अंदर ही बनाते हैं, तब भी हम मान लेते हैं दो महीने में इधर आते हैं और फिर एक बार आप लोग को नज़ारा दिखाएंगे स्टेडियम का और बताएंगे कि देखिए हमारा पलामू जिला में कैसा सौगात है। और मैं Ab Tak news से ओम पाठक, धन्यवाद।